तो Mind को Stable रखने का क्या तरीका हो सकता है? अगर आप वाकई Mind को Stable रखना चाहते हैं तो ऐसे क्या-क्या इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जिससे आप करके अपने Mind को बहुत ही Stable कर सकते हैं और जो अपने लक्ष्य बना रहे हैं, जो डेली टारगेट बना रहे हैं, जो टू do list बना रहे हैं, उस टू do list को कंप्लीट कर सकते हैं। कई दफ़ा ऐसा देखा जाता है कि जब आप पढ़ने बैठते हैं तो आपके Mind में, आपके दिमाग में तरह-तरह के ख्याल आने शुरू हो जाते हैं कि अरे हम मेडिकल कॉलेज में जाएंगे तो कैसा होगा, मेडिकल कॉलेज में जाके पता नहीं पढ़ाई कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, क्योंकि यूट्यूब पे देखते हैं तो इतनी मोटी मोटी बुक कौन पढ़ पाएगा, फेल हो जाएंगे तो क्या होगा, एमबीबीएस में इतना पैसा लगेगा, पाँच साल तक कैसे क्या होगा, इतना लंबा पढ़ाई कौन करेगा, लाइफ कैसी होगी। तो तरह तरह के उलझने आपके दिमाग में आने लगती है और जो आप लेके बैठे हुए हैं और वो ऐसे ही रह जाता है, है ना, जो लेके बैठे हुए हैं वो ऐसे ही रह जाता है, ठीक है। तो Mind को Stable करना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब Mind Stable कैसे होता है? Mind की फितरत होती है कि वो हमेशा एक्टिव रहे। इवन आप रात में भी रहते हैं ना, तो रात में भी दिमाग के अंदर तरह तरह के ख्याल उत्पन्न होते हैं, जिसे सपनों में देखा जाता है, जिसे आप सपने देखते हैं। तो Mind को Stable करना एक बहुत बड़ा, एक समझिए कि एक बहुत बड़ा टास्क है, एक बहुत बड़ा, एक समझिए कि बहुत बड़ा एक लक्ष्य भी हो सकता है। पूर्ण रूप से Mind को कंट्रोल करना it's next to the impossible, but बहुत सारे लोग भारत के ऐसे हैं जो इस पे साधना वाधना करके कंप्लीट कर लेते हैं। बट हम स्टूडेंट को इतना ज़्यादा नहीं करने की ज़रूरत है, हमें बस इतना ज़रूरत है कि जब हम पढ़ें ना तो सिर्फ हम, हमारा दिमाग सिर्फ पढ़ाई पे ही काम करे, हमारे दिमाग में आलतू फालतू के ख्याल ना आए। कई दफ़ा ये ऐसा आता है कि काश वो मेरी हो जाती ही तो बड़ा मज़ा आता है, काश वो मेरा हो जाता तो कितना बड़ा, मतलब ये कसमकस वाले ज़िंदगी जो है वो आपको अपने लक्ष्य की तरफ से धकेलता है। आपको Doctor बनना है, अपने मम्मी पापा का नाम रोशन करना है, अपना नाम रोशन करना है, अपने फाइनेंशियली को अच्छा करना है, रिच बनना है, ज़िंदगी जीना है, है ना, वर्ल्ड टूर करना है, इंडिया का टूर करना है, बढ़िया गाड़ी चाहिए, घर चाहिए, तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ सेक्रीफाई करने की ज़रूरत है। वैसे सेक्रीफाई भी नहीं कह सकते हैं, अपने आप को थोड़ा सा एक व्यवस्थित रूप से अगर चीज़ों को करेंगे तो मुझे लगता है कि ये करना आसान हो जाएगा। तो इसके लिए सिर्फ और सिर्फ ये कर सकते हैं कि जब भी आप पढ़ाई करें तो अपने ब्रेन को पहले से ही सूचित कर दें। पढ़ाई करने में जैसे हम पढ़ने जाते हैं तो अपने मम्मी पापा को कहते हैं कि मम्मी हम स्कूल जा रहे हैं, पापा हम स्कूल जा रहे हैं, लाइब्रेरी जा रहे हैं।
हम ब्रेन को कभी नहीं बोलते हैं कि हम पढ़ पढ़ रहे हैं, अब प्लीज़ फोकस करना यार, है ना, जो भी हम पढ़ रहे हैं वो सारा याद हो जाए यार। ऐसा हम ब्रेन को कभी भी कह ही नहीं पाते हैं। बचपन से लेके आज तक हमने कभी ब्रेन को बोला ही नहीं है कि यार ब्रेन है ना, बस है ना, जो भी पढ़े हैं वो हमारा याद हो जाए बस। कभी हमने ब्रेन को ट्रेंड नहीं किया है। अब बारी है आपको ब्रेन को ट्रेन करने की, अब बारी है आप ब्रेन को एक व्यवस्थित रूप में रखने की। आप सोचिए कि आप बचपन से लेके आज तक कुछ कर ही नहीं पाए हैं, तो दो चार दिनों में क्या ब्रेन आपकी बात मान लेगा? नहीं मानेगा। बट हाँ, कम से कम सुनेगा तो, कम से कम समझेगा तो। और आने वाले टाइम में धीरे धीरे जब आपका NEET का एग्जाम आएगा तो शायद ब्रेन उतना एडेप्टिव हो जाएगा कि आपके थोड़े थोड़े बातों को मान सकता है। तो इसमें करना क्या है, सिंपल, जब भी आप पढ़ाई करें, जब भी आप शुरुआत करें तो एक डीप ब्रीथ लें और ब्रेन को सूचित करें कि यार मैं अब पढ़ने जा रहा हूं, प्लीज सिर्फ और सिर्फ फोकस ही रहना और कोई भी अननेसेसरी थॉट्स मेरे दिमाग में नहीं आना चाहिए। जब मैं पढ़ लूं दो घंटे बाद, उसके बाद आना, ठीक है, उसके बाद मैं पंद्रह बीस मिनट ब्रेक लूंगा, उसमें आ जाना, बट अभी मत आना। थोड़ा सा ट्रेन करिए, कोशिश करिए करने का। थोड़ा अटपटा लग रहा है कि क्या चल रहा है, but yes, this is very important to make the concentration of the study. कई दफ़ा ऐसा होता है कि मैंने देखा भी है कि बहुत सारे बच्चे जो होते हैं बहुत लंबा पढ़ते हैं, बारह घंटा चौदह घंटा, बट आउटपुट जीरो है। अब पढ़ने के बाद भी रिजल्ट नहीं आ रहा है, तो मतलब कहीं ना कहीं तो लूपफुल है ना, कहीं ना कहीं कमी तो है ना। उस कमी को समझना इंपॉर्टेंट है, उस कमी पे काम करना इंपॉर्टेंट है। हम अपने कमी के तरफ कभी नहीं देखते हैं, बस आगे बढ़ते रहते हैं, एकदम रेस की तरह, टट्टू के घोड़े की तरह बस दौड़ते रहते हैं। इस दौड़ने से आप जीतेंगे नहीं कभी। जीतता वही है जो हर पैंतरे को समझता है, जीतता वही है जो उस, उसके जो इनेमीज हैं, उसके जो कॉम्पिटिटर हैं, वो देखें कि वो कैसे दौड़ते हैं ताकि मैं कैसे दौड़ूं कि मैं जीत जाऊं। आप कभी अपने कॉम्पिटिटर को सोचते नहीं कि मेरे कॉम्पिटिटर कैसे पढ़ाई करते हैं, मेरे कॉम्पिटिटर कैसे सोचते हैं, वो, वो, वो उनका दिमाग कैसे काम करता है, कभी हमने नहीं सोचा है। जब उनके बारे में नहीं सोचा है, अपने बारे में नहीं सोचा है, तो आप कैसे सोच लेते हैं कि NEET में आप क्रैक कर लेंगे, NEET में बेहतर प्रदर्शन कर पाएंगे। तो इस पे काम करना बहुत जरूरी है। जब भी आप ब्रेक लें तो फुल एंजॉय करें, मतलब कि उस समय पढ़ाई से डिस्ट्रैक्टेड हो जाएं बिल्कुल। वो पाँच से दस मिनट मिला है, वो जिंदगी का सबसे अनमोल पल साबित होना चाहिए, जिसमें जो भी आप कर रहे हैं उसका एंजॉय करिए। अगर मान लीजिए कि ब्रेक दस मिनट का मिला है जिसमें आप आ, कुछ गाना सुन रहे हैं तो एंजॉय it. वैसे तो गाना सुनना ब्रेक में अलाउड नहीं है, बस आप ध्यान लगा सकते हैं, अपने इंस्पिरेशन एक्सपिरेशन पे फोकस कर सकते हैं, that's a break. But अगर आप फैमिली मेंबर, देखो हमेशा चौबीस घंटा तो कोई पढ़ नहीं पाएगा, तो आप जब फैमिली मेंबर से बात कर रहे होते हैं तो उसमें आप एंजॉय करिए। उस समय आपकी पढ़ाई के दिमाग में नहीं चलना चाहिए। कई दफ़ा ऐसा होता है कि हम शादी में जाते हैं तब भी कहते हैं अरे यार ऑर्गेनिक केमिस्ट्री आज छूट गया, क्या होगा। तो देखो ना तो आप तुमने शादी एंजॉय किया और ना ही ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ा, समझ पा रहे हो? दोनों कसम कसम में जिंदगी जीना गलत है। या तो शादी एंजॉय कर लो या वहीं से छोड़ के आ, आ जाओ और ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ लो। दोनों ही नहीं कर पाते हैं, शादी भी नहीं छोड़ पाते हैं और ऑर्गेनिक केमिस्ट्री भी नहीं कर पाते हैं। तो आपने शादी भी इंजॉय नहीं किया, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री भी नहीं किया। कहने का मतलब ये है कि जिस काम में आप कर रहे हैं फुल एंजॉय करिए, भूल जाइए सब चीज, ताकि आने वाले टाइम को बेहतर बनाया जा सके, आने वाले समय में अपने दिमाग को कंसंट्रेट किया जाए कि यार तुमने तो शादी में एंजॉय किया है दो तीन घंटे, चार घंटे, पांच घंटे, अब बारी है तुम्हें कंसंट्रेट होकर पढ़ने की, अब बारी है जो भी मैं पढ़ूं उसे याद करने की। ऐसे हम कभी ट्रेन कर नहीं पाते हैं ब्रेन को, और जब तक हम इस ब्रेन को ट्रेन नहीं करेंगे ब्रेन हमारा ऐसे ही काम करता है, करता रहेगा और आप ऐसे ही पढ़ते रहेंगे, ऐसे ही कम नंबर आते रहेंगे और ऐसे ही फेल होते रहेंगे और बाद में बोलेंगे कि मेरे नसीब में था ही नहीं Doctor बनना। देखिए हर के नसीब में हर कुछ करना होता है, बस आपको उसके पीछे लगना पड़ेगा, एक सच्ची श्रद्धा के साथ लगना पड़ेगा, ललक के साथ, जुनून के साथ, हार्डवर्क के साथ काम करना पड़ेगा, एक अलग अंदाज में काम करना पड़ेगा, तब आप जीतेंगे, तब अपने लक्ष्य को प्राप्त करेंगे, अदरवाइज लक्ष्य आपसे बहुत दूर चला जाएगा। तो अगर आप इन सब चीज़ों पे काम करते हैं तो आपका पढ़ाई में दिल लगने लगेगा, आप कंसंट्रेट करने लगेंगे और बेहतर करने लगेंगे।